नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों बात करने वाले हैं UPSSSC की महत्वपूर्ण खबरों के संबंध में, चाहे वो परीक्षा को लेकर हो, परिणाम को लेकर हो और लोअर 2023 की आने वाली नई भर्ती को लेकर हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको UPSSSC की किसी भी भर्ती को लेकर कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं UPSSSC की एक परीक्षा को लेकर, और इस परीक्षा को लेकर छात्र बार बार कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर ये परीक्षा कब तक होगी। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं मुख्य सेविका की परीक्षा की, है ना। मुख्य सेविका जो वाली परीक्षा है ये UPSSSC कब तक कराएगा। दोस्तों आपको बता दूं जो मुख्य सेविका की परीक्षा है ये परीक्षा आपकी अभी नहीं हो पाएगी, क्योंकि इस परीक्षा में कुछ दिक्कत है और इसकी जो नियमावली है उसमें संशोधन होने के लिए शासन को भेजा गया है। जब तक संशोधन नहीं हो पाता तब तक इस एग्जाम को UPSSSC नहीं कराएगा। और अगर मैं आपको एक टाइम बता के चलूं कि मुख्य सेविका परीक्षा कब तक हो सकती है, तो आप मानकर चलिए मई के महीने में। मई से पहले मुख्य सेविका परीक्षा किसी भी हाल में नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं परिणाम को लेकर। देखिए परिणाम को लेकर एक मेरे पास न्यूज़ है फॉरेस्ट गार्ड के परिणाम को लेकर कि फॉरेस्ट गार्ड का जो परिणाम है वो कब तक जारी होगा। दोस्तों आपको बता दूं ये परिणाम UPSSSC फरवरी में जारी कर सकता है और ये परिणाम आपको फरवरी लास्ट में नहीं उससे पहले ही देखने को मिल जाएगा। ठीक है, कुछ जानकारी मिली है UPSSSC कर्मचारी से और जानकारी यही है कि ये परिणाम UPSSSC फरवरी के मध्य तक भी जारी कर सकता है। आपको ज्यादा इंतजार इसके परिणाम को लेकर नहीं करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों अब बात कर लेते हैं lowerpcs 2023 की आने वाली नई भर्ती को लेकर, और इसमें कट ऑफ परसेंटाइल होगा या नॉर्मलाइज्ड स्कोर होगा। देखिए इस भर्ती को लेकर कुछ छात्रों के प्रश्न हैं। सबसे पहला प्रश्न तो ये है कि जो कट ऑफ लगेगी वो नॉर्मलाइज्ड स्कोर के आधार पर लगेगी या परसेंटाइल स्कोर के आधार पर लगेगी। देखिए भैया, आपका मैं डाउट एकदम क्लियर कर देता हूं कि जो भी एग्जाम कराएगा UPSSSC और जो भर्ती पैट के माध्यम से होगी उसमें परसेंटाइल का कोई भी मतलब नहीं है। पहली बात तो क्लियर मैं ये कर दूं, क्योंकि कुछ छात्रों ने कमेंट किए थे आज काफ़ी और उन्होंने अपना मुझे परसेंटाइल बताया था कि सर हमारा परसेंटाइल इतना है तो क्या हमको lowerpcs की मुख्य परीक्षा देने का मौका मिलेगा।
तो उन छात्रों का मैं डाउट एकदम क्लियर कर देता हूं कि कट ऑफ जो लगती है मुख्य परीक्षा की वो कभी भी परसेंटाइल पर नहीं लगती, इसलिए परसेंटाइल का कोई भी औचित्य नहीं है, कोई भी मतलब नहीं है। परसेंटाइल केवल आपका इसलिए है कि जिससे आपको पता लग जाए कि आप 25 लाख छात्रों में कहां पर खड़े हो और आपका नंबर कितने छात्रों में है। जैसे किसी छात्र का परसेंटाइल 99 है तो 99 को अगर आप 100 में से माइनस करते हो तो 1 बचता है। इसका मतलब 25 लाख छात्रों में आप 1% छात्रों में हो। 25 लाख का 1% कितना होता है, उतने ही छात्रों में आपका नंबर है। ठीक है, तो इसका मतलब दोस्तों ये है, है ना, कट ऑफ जो भी लगती है वो नॉर्मलाइज्ड स्कोर के आधार पर लगती है, परसेंटाइल का कोई मतलब वहां नहीं है। ठीक है दोस्तों। एक सवाल छात्रों का और था कि जिस तरीके से आपको मैंने बताया था कि लोअर पीसीएस की 2023 में 800 के आसपास पद होंगे और बहुत सारे प्रकार के वो पद होने वाले हैं और उनमें अलग अलग क्वालिफिकेशन के भी पद होंगे। तो कुछ छात्रों का इस बात पर यह कहना था कि जो भर्तियां लोअर पीसीएस में स्पेशल क्वालिफिकेशन पर होंगी, क्या उनका कट ऑफ UPSSSC अलग लगाएगा? जैसे आपकी एक भर्ती है रेवेन्यू इंस्पेक्टर की और ये भर्ती केवल कॉमर्स वालों के लिए है, है ना। जैसे आपकी एक भर्ती है फॉरेस्ट में इंस्पेक्टर की, ये भर्ती भी अलग वालों के लिए, साइंस वालों के लिए। तो क्या ऐसी पोस्ट की cut off, pet cut off अलग अलग लगाएगा UPSSSC? तो इस सवाल का जवाब है बिल्कुल नहीं, एकदम नो। ठीक है, चाहे लोअर पीसीएस 2023 में कितनी भी पोस्टें आए, कितने भी प्रकार की पोस्टें आए और चाहे वो स्पेशल क्वालिफिकेशन की पोस्ट ही क्यों ना हो, किसी भी पोस्ट की अलग अलग कट ऑफ नहीं लगेगी, केवल एक ही कंबाइंड कट ऑफ लगेगी। ये बात मैं आप सभी को क्लियर कर देता हूं, जिससे आपके अंदर जो भ्रम है वो दूर हो जाए। ठीक है भैया, मैंने आपको बताया था कि लोअर पीसीएस 2023 में करीब 10 से 12 प्रकार की भर्तियां होंगी और इनमें से 3-4 भर्तियां ऐसी होंगी जो स्पेशल क्वालिफिकेशन की होंगी। तो भैया कट ऑफ आपका एक ही जाएगा और पेट कट ऑफ आपका कंबाइंड कट ऑफ ही होगा, अलग अलग पोस्ट का अलग अलग कट ऑफ नहीं जाएगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपके सारी बातें एकदम क्लियर हो गई होंगी और अगर आपको अब भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, आपके सभी सवालों का जवाब दे दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर है UPSSSC से इन भर्तियों को लेकर और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी ही और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।